नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। इस वीडियो में हम बात करेंगे GREY MARKET क्या है और grey market प्रीमियम क्या है। तो GREY MARKET को समझने के लिए आपको सबसे पहले देखना होगा, कोई भी IPO जैसे मार्केट में आता है तो वो IPO आता है, उसके बाद हम अप्लाई करते हैं, उसके बाद हमें अलॉट होता है IPO कि ये हमें मिला या नहीं, और उसके बाद वो लिस्टिंग होता है। तो इसके बीच में जो टाइम लगता है उसी के बीच GREY MARKET यहाँ पे नॉर्मली एक्टिवेट होता है। तो अभी GREY MARKET किस तरह से काम करता है, मान लीजिए कि एक बंदा है, उसने यहाँ IPO लगा दिया, वो चाहता है कि उसे IPO मिले, ठीक है। और एक बंदा है जिसने अभी IPO लगाया नहीं है, लेकिन जैसे ही IPO लगाने की डेट निकल गई है, अब उसको लगता है कि ये शेयर है ये अच्छा खासा मुनाफा कमा के देने वाला है, तो अब वो इसको ख़रीदना चाहता है। तो वो इसके लिए क्या करेगा, GREY MARKET का यूज़ करेगा। अब GREY MARKET क्या है, इसमें कुछ नहीं है, एक डीलर होगा या कोई एजेंसी होगी, ठीक है। तो जो बंदा जिसने IPO के लिए अप्लाई नहीं किया लेकिन उसको लगता है कि इसमें बेनिफिट है IPO में, तो वो हो गया बायर। और जिसने यहाँ पे IPO के लिए अप्लाई किया है लेकिन उसे लगता है कि यहाँ पे नुकसान होने वाला होगा, तो वो है सेलर। तो अब इस कॉन्सेप्ट को अगर हम देखें line wise, to buy IPO share the buyer place the order at a certain premium via grey market dealer. तो जिसने अप्लाई नहीं किया उस वो बायर क्या है, डीलर के पास जाएगा, वो डीलर को बोलेगा कि मुझे ये शेयर ख़रीदने हैं। अब डीलर क्या करेगा, उससे उस बंदे के पास जाएगा जिसने अप्लाई किया है, और वो अप्लाई करने के बाद अब उसे लग रहा है कि मुझे ये शेयर बेचने हैं पहले ही, लिस्टिंग होने से पहले ही, तो डीलर उसके पास जाएगा, उसको बताएगा, ये डीलर है, ये सेलर के पास जाएगा, इसको बताएगा कि यदि आप अपने शेयर बेचना चाहते हो तो आपको इतने अमाउंट पे बेचना है और एक बंदा है मैं आपके शेयर बिकवा दूंगा। तो इस तरह से यहाँ पे डीलर कन्विंस करता है सेलर को और जो सारी डिटेल्स है वो यहाँ पे भेज देता है जो बंदा यहाँ पे ख़रीदना चाहता है। और जैसे यहाँ पे उस बंदे को शेयर अलो-, अलोकेट होते हैं जिसने IPO के लिए अप्लाई किया है, वो क्या करता है, वो एक सर्टन प्राइस पे या वो जो शेयर अलॉट हुए हैं वो उस बंदे को भेज देता है जो यहाँ पे शेयर ख़रीदना चाहता है। और यदि उसको शेयर नहीं मिले, जिस बंदे ने IPO के लिए अप्लाई किया उसको शेयर नहीं मिले, तो वो डील ऑटो में कैंसिल हो जाती है। तो यहाँ पे कुछ फिक्स नहीं होता है, सारी बातें यहाँ पे वर्बली होती है। तो मोटा मोटी अगर आप देखोगे, सेलिंग और buying the allocated IPO share before they get listed in the stock exchange. तो एक प्रोसेस, कोई भी IPO का स्टॉक मार्केट में लिस्ट होने से पहले उसको खरीदने और बेचने की प्रक्रिया वो GREY MARKET के अंदर होती है। अब नंबर दो है कि grey market प्रीमियम क्या है। तो मान लीजिए कोई स्टॉक की प्राइस है सौ रुपये और उसका grey market प्रीमियम है कितना, तीन सौ रुपये। मतलब यहाँ पे जो कंपनी है वो प्रीमियम पे यहाँ पे लॉन्च होने वाली है। उसके बाद this mean that investor are ready to purchase the share of the company buy for R S four hundred, मतलब उसकी डिमांड, शेयर की डिमांड ज़्यादा है और इस तरह से यहाँ पे जो GREY MARKET प्रीमियम है वो काम करता है। तो the amount at which the IPO share of the grey market, grey market are trade is known as grey market premium. तो वह अमाउंट जिस पे GREY MARKET में कोई शेयर ट्रेड कर रहा है वो grey market premium GMP कहलाता है। Thank you, keep supporting.